जय हिंद। मैं cadet Sarojini Lenka one Odisha girls battalion से संविधान दिवस पर अपने विचार प्रस्तुत करने जा रही हूँ। दर्द होता रहा छटपटाते रहे, दर्द होता रहा छटपटाते रहे, आईने से सदा चोट खाते रहे। वो वतन बेचकर मुस्कुराते रहे, वो वतन बेचकर मुस्कुराते रहे, हम वतन के लिए सर कटाते रहे। आखिर वह दिन आ ही गया जब शहीदों का खून रंग लाया और 15 अगस्त उन्नीस का सूरज भारत के लिए एक नया सवेरा लेकर आया। बेशक हमारा देश उन्नीस को ही आजाद हो गया था, पर गणतंत्र हुआ 26 जनवरी 1950 में। इस दिन हमारे देश का संविधान लागू हुआ। भारत सरकार द्वारा पहली बार 2015 में संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के 125वीं जयंती के रूप में 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया गया। 26 नवंबर का दिन संविधान का महत्व का प्रसार करने और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचारों और अवधारणाओं का प्रसार करने के लिए चुना गया। हमारे देश का संविधान महत्व संविधान है, जिसने प्रत्येक नागरिक को एक समान रखा और उनके अधिकारों को भी बताया। हम अधिकार का प्रयोग तो बड़े अधिकार से करते हैं, पर जब कर्तव्य की बात आती है तो क्यों हम अपने अधिकार भूल जाते हैं? अधिकार और कर्तव्य एक सिक्के के दो पहलू हैं जो साथ साथ चलते हैं, एक के बिना एक अधूरा है। जिस तरह सैनिक सीमा पर रहकर देश की सेवा करता है, उसी प्रकार हम जहां हैं और जिस स्थिति में हैं वहीं रहकर अगर देश की सेवा करें तो वह दिन दूर नहीं जब भारत देश सर्वश्रेष्ठ स्थान पर होगा। अंत में मैं चार पंक्तियां कहकर अपनी वाणी को विराम देना चाहूंगी। हर रंग में खुद को समेटे जो बेखौफ खड़ा है, हर रंग में खुद को समेटे जो बेखौफ खड़ा है, जाति और धर्म से जो आगे बढ़ा है। नैतिक निष्पक्ष तर्कसंगत संविधान ही है वो, नैतिक निष्पक्ष तर्कसंगत संविधान ही है वो, जो अपनी चिता से भी आज सहज खड़ा है, जो अपनी चिता से भी आज सहज खड़ा है। जय हिंद।